नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BHU पाठशाला के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म में। मैं हूं आदित्य सिंह। जीके एंड जीएस की टॉप 700 एमसीक्यूज़ की एक सीरीज़ चल रही है, उस सीरीज़ का ये फोर्थ वीडियो लेक्चर है। इस वीडियो लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मैंने थर्ड वीडियो लेक्चर में आपसे कुछ क्वेश्चंस भी पूछे थे, उसका मैं आंसर आपको बताना चाहूँगा। उससे पहले आपको जानकारी के लिए बता दूं कि ये सीरीज़ बिल्कुल बाइलिंगुअल चल रही है और इसका फ्री पीडीएफ भी आपको BHU पाठशाला ऐप पर मिल रहा है। तो without having any delay start करते हैं। उससे पहले हम कल के कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं। मैंने ये पूछा था मीराबाई चानू जो है वो किस खेल से संबंधित हैं, तो मीराबाई मीराबाई चानू जो हैं वो मणिपुर से हैं और वेट लिफ्टिंग से संबंधित हैं, ठीक है। और वो कहाँ की रहने वाली हैं, मणिपुर की रहने वाली हैं। वर्तमान में अभी जो हाल ही में टोक्यो ओलंपिक चल रहा है वहाँ पे उन्होंने सिल्वर मेडल जीता हुआ है। ये फैक्ट आपका क्लियर हुआ। और मैंने आपसे ये पूछा था कि मुंबई से जब थाने तक रेल चली थी प्रथम बार तो कितना किलोमीटर की दूरी थी, तो वो दूरी कितनी थी, 34 किलोमीटर्स की थी। और उस समय लॉर्ड डलहौजी क्या थे, तो वो गवर्नर जनरल थे, वायसराय नहीं थे। अगला एक क्वेश्चन और मैंने पूछा था आपसे, राजकोट कहाँ पड़ता है, तो राजकोट जो है वो गुजरात में पड़ता है। एट प्रेजेंट नेवी चीफ कौन है, इंडियन नेवी के चीफ कौन है, तो वो एडमिरल करमबीर सिंह हैं। और इसी के साथ साथ एक क्वेश्चन मैंने और पूछा था आपसे कि जो एयरफोर्स है, हमारी एयरफोर्स के चीफ कौन है, या फिर हम यूँ कहें कि एयरफोर्स के प्रमुख कौन हैं, तो उसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, राकेश सिंह भदौरिया। तो ये सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको क्लियर हुए और बहुत सारे लोगों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लिखा हुआ था। तो आप बस ऐसा ही एग्जैक्ट आंसर और देते रहिए कमेंट बॉक्स में और ऐसा ही पढ़ते रहिए। तब तक हम इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। चलिए फिर आज के पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आपको पता होगा हम पर वीडियो 20 क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं, तो हम तीन वीडियो में 60 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। जिन लोगों ने भी नहीं देखा है वो प्लेलिस्ट चैनल पे बना हुआ है, पर्टिकुलर एक G K N G S top seven hundred M C Qs करके, उसमें आप जाके पहले के तीन वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो चलिए आज का हमारा पहला प्रश्न और इस सीरीज़ का सिक्सटी फर्स्ट क्वेश्चन है, on which day India Indian armed forces celebrate, India यहाँ पे लिखा हुआ इंडियन होना चाहिए, Indian armed forces celebrate veterans day, ठीक है। हमसे क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि किस दिन भारतीय सशस्त्र बल वेटरन्स डे मनाते हैं, ठीक है। अब देखिए इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आपका, 14 जनवरी, ठीक है। इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा, 14 जनवरी को वेटरन्स डे मनाया जाता है। अब ये जान लीजिए कुछ रिलेटेड फैक्ट्स, 15 जनवरी को क्या है, तो उस दिन आर्मी डे मनाया जाता है। अब आर्मी डे क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे का फैक्ट जान लीजिए। देखिए 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को जनरल फ्रांसिस बुचर ने जो है वो जन, उस टाइम पे लेफ्टिनेंट जनरल थे, जन, लेफ्टिनेंट जनरल कौन थे, के एम करियप्पा को जो है वो चार्ज हैंडओवर किया था। तो इसलिए जो है वो जो ये कमांडर इन चीफ जो थे वो ब्रिटिश आर्मी के उस टाइम पे कौन थे, तो वो थे जनरल फ्रांसिस बुचर। और उन्होंने जो है वो कमांडर इन चीफ का जो चार्ज था वो किसको दे दिया था, तो वो कहीं ना कहीं अपना जो चार्ज था उनके पास उन्होंने भी जनरल सॉरी लेफ्टिनेंट जनरल उस टाइम पे थे एट that moment, वो के एम करियप्पा को ट्रांसफ़र कर दिए थे। इस वजह से जो है वो आपका 15 जनवरी को प्रत्येक वर्ष जो है वो आर्मी डे मनाया जाता है। ये सारे फैक्ट्स आपको बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। और भी कुछ फैक्ट्स हम डिस्कस कर लेते हैं। जनवरी महीने में कुछ और भी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, जैसे कि आपका 9 जनवरी किस लिए इंपॉर्टेंट है, तो उस दिन प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, नॉन रेसिडेंस इंडियन डे मनाया जाता है उस दिन 9 जनवरी को। और क्यों मनाया जाता है इससे रिलेटेड हम आगे फैक्ट्स को डिस्कस करेंगे। और भी क्वेश्चन हमने सेट करे हुए हैं, उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम आगे चलते हैं और हमारा अगला प्रश्न होगा, recently who got awarded the Nelson Mandela world humanitarian award. हाल ही में किसे नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? रवि गायकवाड़। किसे सम्मानित किया गया? तो रवि गायकवाड़ को जो है ये Nelson Mandela world humanitarian award से सम्मानित किया गया है। ये ये इन्हें किस लिए सम्मानित किया गया है? तो यूँ कह लीजिए कि उन्होंने समाज के लिए बहुत बेहतर कार्य किया था, समाज की भलाई में कार्य किया था, तो इसलिए जो है इन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया हुआ है। अब एक फैक्ट आपको ये भी जानना जरूरी है कि नेल्सन मंडेला जी कौन थे? तो नेल्सन मंडेला जो है वो क्या थे? हमारे साउथ अफ्रीका के जो है वो प्रेसिडेंट थे, ठीक है, यानी कि पहले ब्लैक प्रेसिडेंट थे, ये भी आपको पता होगा। और पहले ब्लैक प्रेसिडेंट थे ये ना आप तो जान गए। ये भी जानिए कि इनकी एक बुक है, और इनकी एक बुक कौन सी है? तो लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, ठीक है। बुक का नाम क्या है? लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, ये आपको जानना जरूरी है। लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम इनकी एक बुक है। अब ये मुझे बताइए, आपको येस और नो में जवाब देना होगा कि क्या लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम इनकी ऑटोबायोग्राफी है या नहीं, तो आपको येस और नो में जवाब देना है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आप इसका आंसर करेंगे। और ये आपको पता होगा अपार्थाइड मूवमेंट चला था, तो ये इसमें बहुत बड़ा इनका रोल भी रहा था। तो चलिए हम अपने कुछ अगले फैक्ट्स पे चलते हैं, और भी फैक्ट्स हमारे पास हैं, हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन होगा सिक्सटी थर्ड क्वेश्चन इस सीरीज का, which space organisation conducted the final test of world's most powerful rocket. कौन से अंतरिक्ष संगठन ने दुनिया के सबसे शक्तिशाली रॉकेट का अंतिम परीक्षण किया है? तो वो कौन सा है? जो इसका एग्जैक्ट आंसर है वो आपका है नासा, ठीक है। किसने किया ये परीक्षण? नासा ने किया है। और नासा का फुल फॉर्म क्या है? तो वो फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Administration. I repeat, National Aeronautics and Space Administration. ये कहाँ की स्पेस ऑर्गेनाइजेशन है? तो यूएसए की स्पेस ऑर्गेनाइजेशन है। इसकी स्टैब्लिशमेंट कब हुई थी? इसकी स्टैब्लिशमेंट आपकी होती है उनतीस जुलाई को उन्नीस सौ अंठावन में, ठीक है। यानी कि आपका एग्जैक्ट आंसर इसका क्या होगा अगर पूछा जाए कि इसकी स्टैब्लिशमेंट कब हुई थी, तो इसका स्टैब्लिशमेंट होती है 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन में इसकी स्टैब्लिशमेंट आपकी होती है, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए 1958 में। अब ये फैक्ट आपका क्लियर हुआ। कुछ और भी फैक्ट ऑप्शन में दिए हुए हैं, जैसे कि जैक्सा। जैक्सा क्या है? तो ये जो है जापानीज़ जो है वो एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी है, यानी नेशनल एरोस्पेस एजेंसी है ये जापान की, और इसका फुल फॉर्म क्या है? जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी। ये आपका फैक्ट क्लियर हुआ। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना आपकी होती है 2003 में, ठीक है। अक्टूबर यानी कि 1 अक्टूबर 2003 की इसकी स्थापना होती है, ये भी आपको पता होना चाहिए। आगे चलते हैं, इसरो के बारे में डिस्कस करते हैं। आपको पता होगा इसरो भारत का जो है ये अंतरिक्ष संगठन है उसकी स्थापना कब होती है, तो ये भी आपको पता होगा 1969 में इसकी स्थापना होती है, ठीक है, उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना होती है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। पहले इसके पहले के वीडियो में मैंने ये भी बताया था इसके वर्तमान में चेयरमैन कौन है, वो भी आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के बताएंगे, जिससे कि आपका रिवीजन भी होता रहेगा और मुझे पता भी चलता रहेगा कि आप कितनी चीज़ों को ग्रैब कर रहे हैं, सुन रहे हैं, समझ रहे हैं। ये चीज़ क्लियर हुई। और यहाँ पर एक और ऑप्शन दिया हुआ है ई एस ए करके। देखिए ई एस ए जो है ये ये क्या है, तो ये एक यूरोप की जो है वो स्पेस एजेंसी है, ठीक है। ई एस ए क्या है, ये एक यूरोप की स्पेस एजेंसी है। तो ये सारे फैक्ट आपको क्लियर हुए। अब हम आगे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, recently cabinet approved export of which among the following indigenously developed missile system. हाल ही में केंद्र सरकार ने भारत के द्वारा बनाया गया कौन से मिसाइल सिस्टम को एक्सपोर्ट करने की मंजूरी दी है, यानी कि एक्सपोर्ट यानी कि बाहर जाने की मंजूरी दी है। ये आपको हिंदी भी इसके क्लियर होना चाहिए। कई बार इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट में जो है वो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इंपोर्ट मतलब आना यानी कि इंपोर्ट, ठीक है, और एक्सपोर्ट मतलब एक्स मतलब बाहर जाना, ये आप जानिए। आयात निर्यात वाला यहाँ पे सीन है जो कि हिंदी वाले बेहतर तरीके से समझ रहे होंगे लोग। तो चलिए इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो क्या आपका आकाश मिसाइल, ठीक है। इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है, आकाश मिसाइल की मंजूरी दी गई है कि इसको जो है वो एक्सपोर्ट करा जा सकता है। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सिक्सटी फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, which day is observed as NRI day और प्रवासी भारतीय दिवस। जिस फैक्ट की मैं बात कर रहा था फर्स्ट क्वेश्चन में, वो फैक्ट अब आ चुका है, यानी कि नॉन रेसिडेंट इंडियन डे कब मनाया जाता है, या फिर आप यूँ कहिए कि प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपको क्या होगा, नाइन्थ ऑफ जनवरी, ठीक है। अब इससे रिलेटेड फैक्ट जान लीजिए कि नौ जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है। तो इसके पीछे रीज़न ये है कि 1915 में आप सबको पता होगा, हमारे राष्ट्रपिता जिन्हें हम गांधी जी भी कहते हैं, वो जो है गांधी जी साउथ अफ्रीका से इंडिया आते हैं और इंडिया में कहाँ आते हैं, मुंबई आते हैं। तो इस वजह से जो उनकी वापसी होती है, वतन वापसी कह लें, इसके वजह से जो है वो 9 जनवरी को हमारे यहाँ क्या मनाया जाता है, तो प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। तो ये भी सारे फैक्ट आपको बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। और भी कुछ फैक्ट्स हैं जनवरी से रिलेटेड, उसको भी आगे हम डिस्कस करेंगे। 15 जनवरी ऑलरेडी मैंने बता दिया हुआ है, आर्मी डे होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। और एक फैक्ट और आप बताएंगे मुझे कमेंट बॉक्स में कि वर्तमान में आर्मी के चीफ कौन है। ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया हुआ है, तो मैं ये भी जानना चाहूँगा कि आपका रिवीजन कैसा चल रहा है। हम अपने अगले फैक्ट पर चलेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन है हमारा, ये फैक्ट नहीं क्वेश्चन है, who is the author of the book the Dharma forest, यानी कि द धर्मा फॉरेस्ट पुस्तक के लेखक कौन है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो कीर्तिक शशिधरन है। कौन है? कीर्तिक शशिधरन है। अब ये ये बुक किससे संबंधित है? ये ये बुक जो है वो महाभारत से संबंधित है, जो जिसे हिंदी में महाभारत कहते हैं, इंग्लिश में महाभारत, उसका एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन होना चाहिए। और ये इसमें जो है रीटेलिंग, यानी कि जो इससे संबंधित जो भी तथ्य हैं या फिर उससे संबंधित चीज़ों का यहाँ पे वर्णन किया गया, ठीक है, इस बुक में। तो ये भी चीज़ें आपको फैक्ट पता होना चाहिए। कभी कभी आपसे ये भी पूछा जाता है कि किससे संबंधित है, तो एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन नॉर्मली आपसे पूछ लिए जाते हैं। हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलेंगे।
हमारा अगला क्वेश्चन होगा which country has abolished the tampon tax. हमसे क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि हाल ही में किस देश ने टैम्पोन टैक्स को समाप्त कर दिया है। अब पहले आप ये जानिए कि टैम्पोन टैक्स होता क्या है। आप सब जानते होंगे सैनिटरी जो भी आइटम्स होते हैं उन पे एक टैक्स लगता है और इसी को क्या कहते हैं हम यहाँ पे टैम्पोन टैक्स कहते हैं, ठीक है। ये टैम्पोन टैक्स है। अब देखिए जैसे सैनिटरी पैड्स है, सॉरी सैनिटरी पैड्स है, देन वी हैव बहुत सारे नैपकिन्स, जो भी सैनिटरी आइटम्स हैं उनके बारे में यहाँ पे ये टैक्स लगता है। और ये कौन सा देश है, तो ये दो देश जो है वो आपका ब्रिटेन है, ठीक है। ब्रिटेन ने जो है वो टैम्पोन टैक्स को बिल्कुल समाप्त कर दिया है, यानी कि एबॉलिश कर दिया हुआ है, ताकि जो भी लोग हैं वो सैनिटेशन की सैनिटरी आइटम्स हैं या फिर सैनिटेशन के जो भी आइटम्स हैं उसको ईजिली परचेज़ कर सकें, कोई उन्हें टैक्स नहीं देना पड़े। अब हम फैक्ट्स जान लेते हैं ब्रिटेन से रिलेटेड। ब्रिटेन की राजधानी कहाँ है, जो कि यूके कहा जाता है ब्रिटेन को, और इसकी राजधानी लंदन में है। इसकी जो करेंसी है वो क्या है आपकी पाउंड स्टर्लिंग है इसकी करेंसी, ये भी आपको पता होगा। इसी के साथ साथ हम यूएसए के बारे में डिस्कस करते हैं तो यूएसए की जो राजधानी वो वाशिंगटन डीसी है और इसका जो करेंसी है वो क्या है, डॉलर है। फ्रांस के बारे में अगर हम बात करें तो फ्रांस की राजधानी कहाँ पे है, पेरिस में है। फ्रांस की राजधानी कहाँ पे है, पेरिस में है। और इसकी जो करेंसी है वो क्या है आपकी, यूरो है, ठीक है। इसकी करेंसी क्या है आपकी, यूरो है। पहले कुछ और थी करेंसी, वो मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि फ्रांस की करेंसी पहले क्या थी, ठीक है। फ्रांस की करेंसी पहले क्या थी आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, लेकिन वर्तमान में यूरो है। अब हम बात करते हैं कनाडा के बारे में। कनाडा के बारे में अगर हम बात करें तो कनाडा की राजधानी कहाँ है, ओटावा, ठीक है। इसकी राजधानी ओटावा में है और इसकी जो करेंसी है वो कैनेडियन डॉलर है, ठीक है। क्या है इसकी करेंसी, कैनेडियन डॉलर है। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है recently central government approved construction of multi modal logistics and transport hub होना चाहिए यहाँ पे, project in which city of Uttar Pradesh. हाल ही में केंद्र सरकार ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स और ट्रांसपोर्ट हब परियोजना के निर्माण को मंजूरी दी है? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आपका, ग्रेटर नोएडा, ठीक है। एग्जैक्ट आंसर क्या होगा आपका, ग्रेटर नोएडा में होगा। यहाँ पे ग्रेटर नोएडा में ये मंजूरी दी गई है, एक multi modal logistics and transport hub का जो है वहाँ पे निर्माण किया जाएगा या कंस्ट्रक्शन किया जाएगा। हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। उससे पहले आप ये जान लीजिए लखनऊ जो नवाबों का शहर के नाम से जाना जाता है। आगरा में क्या है, ताजमहल है, आपको पता होगा। और कानपुर किस लिए फेमस है, लेदर इंडस्ट्री के लिए फेमस है। हम आगे चलते हैं और एक चीज़ आप मुझे ये बताएंगे, कुछ और भी फैक्ट्स है जो कि मैं कानपुर के बारे में आपसे डिस्कस करना चाहूँगा। और देखिए ये आप मुझे बताएंगे कि मैनचेस्टर ऑफ नॉर्थ इंडिया किसे कहा जाता है। प्रोबेबली आपको पता ही लग गया होगा, बट फिर भी मैं चाहूँगा कि आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेंगे कि मैनचेस्टर ऑफ नॉर्थ इंडिया किसे कहा जाता है। हम अपने अगले फैक्ट पे चलते हैं। Recently which country has changed word in national anthem to honour indigenous people. हाल ही में किस देश ने स्वदेशी लोगों को सम्मानित करने के लिए राष्ट्रीय गान में शब्द बदल लिया है या बदल दिया है? तो जो इसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आपका, ऑस्ट्रेलिया होगा।
ऑस्ट्रेलिया ने अपने नेशनल एंथम में जो, जो कि वहाँ के यूँ कह लें कि स्वदेशी लोग हैं, उनके सम्मान में, उनको सम्मानित करने के लिए अपने नेशनल एंथम में शब्दों को बदला हुआ है, ठीक है। अब देखिए, ये आप जान लीजिए ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कहाँ है, कैनबरा में है इसकी राजधानी, और इसका जो करेंसी है वो डॉलर है, ऑस्ट्रेलियन डॉलर है यहाँ की करेंसी। हम बात करें न्यूजीलैंड के बारे में, न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन में है, कहाँ पे है, वेलिंगटन में है। इसकी जो करेंसी है न्यूजीलैंड की वो न्यूजीलैंडियन डॉलर है, ये भी आपको पता होना चाहिए। इसके आगे अगर हम देखें फ्रांस के बारे में, फ्रांस की राजधानी पेरिस में है, और यहाँ की जो करेंसी है, फ्रांस की राजधानी कहाँ पे है, पेरिस में है, और फ्रांस की जो करेंसी है वो क्या है, यूरो, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया हुआ है। और मैंने ये भी पूछा है आपसे कि इसके यूरो के पहले इसकी करेंसी क्या थी, आपको मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना होगा। अब हम आगे चलते हैं, ब्राज़ील के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। मैंने लास्ट के वीडियोज़ में भी बताया हुआ है, ब्राज़ील की राजधानी, राजधानी जो है वो कहाँ है, कैपिटल ब्राज़ीलिया है, और इसका जो करेंसी है वो क्या है, ब्राज़ीलियन रियल है, ठीक है, ब्राज़ीलियन रियल। अब इसकी स्पेलिंग रियल क्या पी आपको ये जानना होगा, आर ई ए एल है, ठीक है, ब्राज़ीलियन रियल, ठीक है, या फिर हिंदी में रियाल भी इसे बोलते हैं। हम आप आगे चलते हैं, लेकिन ये जो एग्जैक्ट स्पेलिंग ये है, प्रोनाउंसिएशन में आप थोड़ा बहुत मिस्टेक कर सकते हैं, बट स्पेलिंग आपको याद रखना होगा। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है seventieth question of this series, which country became the first in the world to isolate and culture the new UK COVID-19 strain? जो नया यूके यानी यूनाइटेड किंगडम कोविड नाइन्टीन स्ट्रेन आया था को आइसोलेट और कल्चर करने वाला विश्व का पहला देश बना। वो कौन सा देश था? तो वो कोई और देश नहीं, वो हमारा प्यारा भारत था। तो ये आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है, जिसने जो है वो यूके के जो नए स्ट्रेन थे कोविड नाइन्टीन के स्ट्रेन, उसको सक्सेसफुली आइसोलेट और कल्चर किया हुआ है, ठीक है, ये आपको जानना जरूरी है। इंडिया की राजधानी आप सबको कैपिटल पता है, न्यू दिल्ली में है, और यहाँ की करेंसी क्या है, रुपया, ये भी आपको चीज़ें पता हैं। चाइना के बारे में बात करें, चाइना की राजधानी कहाँ पे है, बीजिंग में है, और इसकी जो करेंसी है वो क्या है, रेनमिनबी, ठीक है, रेनमिनबी इसकी करेंसी है, ये भी आपको पता है। यूएसए के बारे में हम, हमने अभी डिस्कस किया, जापान के बारे में हम पिछले वीडियोज़ में हमने डिस्कस किया हुआ, बट यहाँ फिर एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो जापान की राजधानी टोक्यो में है, यहाँ की करेंसी क्या है, वो येन है, ठीक है, ये सारे फैक्ट आपको क्लियर होने चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Recently which union minister release national police K nine journal. हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने राष्ट्रीय पुलिस के नाइन जर्नल जारी किया है? अब ये जानिए के नाइन जर्नल होता क्या है। आपने नाम सुना होगा कि पुलिस के साथ आपने देखा होगा जो वॉच डॉग्स होते हैं, ठीक है, जो वॉच डॉग्स होते हैं उन्हीं के आ, कह सकते हैं उन्हीं पर आधारित है ये के नाइन जर्नल। अब ये जान लीजिए कि किस मंत्री ने, यानी आ, किस स, आ, मंत्री जो है हमारे, कौन से केंद्रीय मंत्री ने इसको जारी किया है, तो वो है अमित शाह जी, ठीक है। अमित शाह जी वर्तमान में होम अफेयर्स के मंत्री हैं, यानी कि मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर्स, गृह मंत्रालय के मंत्री हैं। और ये जान लीजिए आप कि जो ये पुलिस के, के नाइन सेल है, ये कब जो इसकी स्थापना हुई थी, इसकी नवंबर नवंबर ठीक है, नवंबर नाइन सॉरी नवंबर 2019 में इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी।
और ये किस लिए इस्टेब्लिशमेंट हुई थी? देखिए ये जो एक, एक डिवीज़न आता है, पुलिस मॉडर्नाइजेशन डिवीज़न करके आता है, यानी police modernisation and development division करके आता है, वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में ही आता है। उसी के अंडर में जो है इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई थी, नेशनल पुलिस के नाइन सेल की इस्टेब्लिशमेंट हुई थी और उसी का ये पहला जनरल आया हुआ था। ये सारे फैक्ट आपको क्लियर हो गए होंगे। अब ये जान लीजिए कि अब जो है कैबिनेट से रिलेटेड फैक्ट्स देख लेते हैं। राजनाथ सिंह आर से, राजनाथ सिंह और आर से रक्षा मंत्री, तो यानी डिफेंस मिनिस्टर हैं, ठीक है, हमारे रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी। स्मृति ईरानी क्या है हमारी, तो ये हैं minister of women and child development, ठीक है, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के मंत्री हैं। कौन है ये? स्मृति ईरानी जी। अगर हम बात करें नितिन गडकरी जी की, तो नितिन गडकरी जी क्या हैं? नितिन गडकरी जी जो हैं ये हमारे road and transport road transport and highways के मिनिस्टर हैं, ठीक है। किसके मंत्री हैं ये? रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज़ के मिनिस्टर कौन है? नितिन गडकरी जी। ये कहाँ के रहने वाले हैं? मुंबई के रहने वाले हैं। ये भी फैक्ट्स आपको पता होना चाहिए। आगे इसी में कुछ और भी कैबिनेट मिनिस्टर्स को डिस्कस कर लेते हैं। अश्विनी वैष्णव जी क्या हैं वर्तमान में? रेलवेज़ के मिनिस्टर हैं और इसी के साथ साथ communication, electronics and IT minister भी हमारे वो हैं। यानी अश्विनी वैष्णव जी क्या हैं? भारत के रेल मंत्री वर्तमान में हैं। जिस डेट को ये वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है, इस डेट में यानी अट्ठाईस जुलाई को जो हमारे भारतीय रेल है उसके मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव जी हैं। मैंने लास्ट के वीडियोस में थोड़े बहुत कंफ्यूजन क्रिएट हो गया था, but now it has been clear. Ashwini Vaishnaw ji जो है वो वर्तमान में भारत के रेलवे मंत्री हैं। इसी के साथ साथ एक मैंने वो भी आपसे बताया था कि एक मीडिया रिपोर्ट पे आपको बिल्कुल नज़र रखनी थी। मैंने लास्ट वीडियो लेक्चर में बताया हुआ था कि जो हमारे वर्तमान में एट प्रेजेंट जो कर्नाटका के सीएम थे वो कौन थे, उस पर मैंने नज़र बिल्कुल आपको रखने के लिए बोला था। उस टाइम पे बी एस येदियुरप्पा थे, लेकिन देखिए मैंने आपसे बोला था कि बिल्कुल चेंज होने के पूरे पूरे आसार हैं, पूरे पूरे चांसेस हैं कि चेंज हो सकते हैं, और हुआ वही बासवाराज बोमाई, ठीक है, बी एस बोमाई जो है वो अभी यहाँ के क्या हो चुके हैं, सीएम हो चुके हैं, ठीक है, बासवाराज बोमाई, ठीक है, कौन? बासवाराज बोमाई जो है वो वर्तमान में वहाँ के सीएम हो चुके हैं। ये भी आपको फैक्ट बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। तो बी एस बोमाई, ठीक है, बी एस बोमाई भी आप शॉर्ट फॉर्म में याद रख सकते हैं। और कर्नाटका के वर्तमान में गवर्नर कौन है? तो गवर्नर है थावर चंद गहलोत। कौन है गवर्नर? थावर चंद गहलोत जो है वहाँ के यूँ कहें कि गवर्नर या राज्यपाल हैं, ठीक है। थावर चंद गहलोत जी हैं वहाँ के क्या हैं, कर्नाटका के राज्यपाल या गवर्नर हैं। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन होगा, recently which among the following government PSUs started an initiative called Prayas. हाल ही में भारत सरकार के किस सार्वजनिक उपक्रमों में से किसने प्रयास नामक एक पहल स्टार्ट की है या शुरू की है? पीएसयू का फुल फॉर्म होता है पब्लिक सेक्टर सेक्टर अंडरटेकिंग्स, ठीक है। अब देखिए आपको जो भी ऑप्शंस में दिए हुए हैं वो भी आप जान के रखिए। कोल इंडिया दिया है, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया दिया है, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स दिया है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन दिया है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा होगा आपका वो होगा इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, ठीक है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की स्थापना आपकी 30 जून, ठीक है, 30 जून उन्नीस सौ उनसठ में हुई थी, ठीक है। कब हुई थी? 30 जून उन्नीस सौ उनसठ में इसकी स्थापना आपकी हुई थी। ये आपको जानना जरूरी है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। हेडक्वार्टर कहाँ पे आपका? मुंबई में है इसका हेडक्वार्टर, ये भी आप जान के रखिए। इसी के साथ साथ कुछ और भी फैक्ट्स डिस्कस कर लेते हैं। अब हम बात करते हैं भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स की। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स की स्थापना कब होती है? तो 13 नवंबर 1964 को होती है। थर्टीन्थ ऑफ नवंबर 1964 की इस, इसकी इस्टेब्लिशमेंट होती है। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपका कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में, ठीक है। न्यू दिल्ली में इसका जो है वो हेडक्वार्टर है, ये भी आपको जानना जरूरी है। और इसी के साथ साथ आप ये भी जानिए कि शेल जो है आपका स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इसकी स्टैब्लिशमेंट कब हुई थी? इसकी स्टैब्लिशमेंट होती है 19 जनवरी को, ठीक है। इसकी स्टैब्लिशमेंट कब होती है? तो 19 जनवरी को इसकी स्टैब्लिशमेंट होती है, 19 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को, यानी कि नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी 1954 की इसको स्टैब्लिशमेंट होती है। और इसका भी हेडक्वार्टर कहाँ पे आपका? न्यू दिल्ली में है, ठीक है। इसका भी हेडक्वार्टर कहाँ पे आपका? न्यू दिल्ली में ही इसका हेडक्वार्टर है, ये भी आपको जान के रखना है। लास्ट में हम बात करते हैं कोल इंडिया की। कोल इंडिया की स्थापना कब होती है, ये आपको जानना जरूरी है। नवंबर, नवंबर 1975 में, ठीक है, यानी कि नवंबर 1975 में इसकी स्थापना होती है, ठीक है। नवंबर 1975 में इसकी स्थापना होती है, ये आपको जानना बिल्कुल जरूरी है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? हेडक्वार्टर आपका कोलकाता में है, ठीक है। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? कलकत्ता में, सॉरी कोलकाता में है। और कोलकाता के, यानी कोलकाता किस राज्य में पड़ता है, किस राज्य की राजधानी है? तो वो वेस्ट बंगाल की है। और वहाँ की वर्तमान में दीदी के नाम से फेमस यानी कि ममता बनर्जी जो वहाँ की क्या है आपको पता होगा, वो सीएम है, यानी कि मुख्यमंत्री हैं। आगे चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। The food safety and standard authority of India FSSAI has recently slashed the limit of which among the following in food. भारतीय खाद्य सुरक्षा और यहाँ पे मानक होना चाहिए, मानक प्राधिकरण ने हाल ही में भोजन में निम्नलिखित में से किसकी सीमा घटा दी है? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपका क्या होगा? ट्रांस फैट्स, ठीक है। ट्रांस फैट्स की जो सीमा है उसने घटा दी है और कितना कर दिया है? वर्त इसके पहले 5% था, अब घटा करके 3% कर दिया है 2021 के लिए, और 2022 तक जो है वो 2% हो जाएगा, ठीक है। यानी हाल फिलहाल में 3% है और ये इसको भी घटा करके कितना करना है तो 2022 तक इसको 2% करना है, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए और ये चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ट्रांस फैट्स जो है वो ऑयल एंड फैट्स में बहुत ही कह सकते हैं कि हानिकारक है हमारे सेहत के लिए। और ये भी जान के रखिए, इसके एफएसएसआई का फुल फॉर्म भी आपसे पूछ लेता है तो आप ये फुल फॉर्म भी जान के रखिए, food safety and standard authority of India. और इसकी जो इस्टेब्लिशमेंट हुई थी ये आपकी अगस्त 1911 में हुई थी। कब इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई थी? सॉरी 2011 में हुई थी, 2011 में इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई थी। वो कब हुई थी? अगस्त उन्नीस सौ सॉरी अगस्त 2011, यानी कि अगस्त 2011 में इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका इसका हेडक्वार्टर है आपका न्यू दिल्ली में, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में है। तो ये सारे फैक्ट आपके क्लियर हुए। हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। और देखिए, सेहत का आप सभी को बहुत ख्याल रखना चाहिए क्योंकि हेल्थ is wealth सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारे लिए सेहत।
हर सारे चीज़ों को एक बैलेंस वे में लीजिए, जो भी खाना पीना है सारी चीज़ों को आप बैलेंस वे में करते रहिए। चलिए ये सारे बातें भी होती रहेंगी। हम अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। India first bullet train project has been sanctioned by Japanese embassy to complete by which year. जापानी दूतावास द्वारा भारत की पहली बुलेट ट्रेन परियोजना को किस वर्ष तक पूरा करने की मंजूरी दी गई है? तो बुलेट ट्रेन जो है वो 2023 तक जो है वो ये बात की जा रही है कि भारत में बुलेट ट्रेन जो है वो चला दिया जाएगा। ये आपको जानना जरूरी है क्योंकि एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। और ये किसने कहा है? तो जापान एम्बेसी ने इस बात को कहा है, यानी जापानी दूतावास ने इस बात को कहा है कि 2023 तक जो भारत में बुलेट ट्रेन चलाने की परियोजना है उसको वो स्टार्ट कर देंगे, या यूँ कहें कि भारत में बुलेट ट्रेन 2023 तक चलने के पूरे पूरे आसार हैं या वो चला देंगे। ये उन्होंने कहा है जापानी दूतावास ने, यानी जापान एम्बेसी ने भारत के संबंध में ये बात कही हुई है। अब आपको पता होगा कि जो बुलेट ट्रेन चलने के लिए जो प्रोजेक्ट चल रहा है अभी वो कहाँ से कहाँ तक चलेगा, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि किस जगह से लेकर के किस जगह तक जो है वो बुलेट ट्रेन चलेगी, अभी तक प्रस्तावित है, या यूँ कहें कि किस किस जगह तक ये चलने को है, तो आप ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। क्या बताना है आपको कि जो इंडिया के फर्स्ट बुलेट ट्रेन होगी वो कहाँ से कहाँ तक चलने के लिए प्रस्तावित है। हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है UP government to set up India's first leather park in which city. Uttar Pradesh सरकार किस शहर में भारत की पहली लेदर पार्क स्थापित करेगी, यानी चमड़ा पार्क यूं कहें तो ज़्यादा बेहतर होगा। भाई हिंदी है तो हिंदी है, और पार्क की भी हिंदी होती है आपकी उद्यान, लेकिन इंग्लिश वर्ड है India's first leather park in which city, यानी कि कौन से शहर में जो है भारत की प्रथम चमड़ा उद्यान की स्थापना की जाएगी या फर्स्ट लेदर पार्क की स्थापना की जाएगी। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आपका, कानपुर में होगा। ठीक है, कानपुर में इसकी स्थापना होगी। लखनऊ के बारे में ऑलरेडी बताया, नवाबों का शहर या उत्तर प्रदेश का कैपिटल लखनऊ। आगरा के बारे में बताया मैंने, वहाँ पे ताजमहल है। मुरादाबाद किस लिए फेमस है ये आप मुझे बताएंगे। मुरादाबाद उत्तर प्रदेश में किस लिए फेमस है, ऐसे भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। मैं देखिए आपको लग रहा हो काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके लिए दे रहा हूँ, बट अगेन काफ़ी सारे क्वेश्चन उसमें रिवीजन के हैं और काफ़ी सारे क्वेश्चन क्वेश्चंस आपके नए हैं, तो आप भी या आप एज अ होमवर्क ले सकते हैं। तो ये सारे भी फैक्ट्स आपको बिल्कुल पता होना चाहिए और आप अगर नहीं भी पता है तो आप जानने का प्रयास जरूर करेंगे। हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। Who has been appointed as the new CEO of the National Health Authority, यानी किसकी बात की जा रही है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। यानी ये बात की जा रही है कि मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में जो है वो किसकी नियुक्ति की गई है। CEO means chief executive officer की बात की जा रही है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो क्या होगा, राम सेवक शर्मा जी। ठीक है, राम सेवक शर्मा जी को जो है वो सीईओ बनाया गया है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी का। ठीक है, अब ये आप जान के रखिए कि ये वही राम सेवक शर्मा जी हैं जो इसके पहले ट्राई के चेयरमैन हुआ करते थे। ठीक है, ये क्या हुआ करते थे, ट्राई के चेयरमैन हुआ करते थे। ठीक है, ये ट्राई के इसके पहले ये चेयरमैन हुआ करते थे। तो ये सारे भी फैक्ट्स आपको पता होना चाहिए। अब हम बात करते हैं विजय भूषण जी की। विजय भूषण जी के बारे में चर्चा करना इसलिए ज़रूरी है कि इन्होंने सात बार यानी कि सेवन टाइम्स जो है वो प्रेसिडेंट पुलिस मेडल प्राप्त किया हुआ है और ये उत्तर प्रदेश के आईपी उत्तर प्रदेश काडर के ये आईपीएस अधिकारी हैं, ठीक है, यानी ये यूपी काडर के आईपीएस ऑफिसर हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। और इन्होंने सात बार जो है वो पुलिस प्रेसिडेंट पुलिस मेडल प्राप्त किया हुआ है, जो कि अपने आप में ये पहले आईपीएस ऑफिसर है जिन्होंने सात बार पुलिस मेडल राष्ट्रपति से प्राप्त किया हुआ है। मनोहर लाल खट्टर के बारे में बात करें तो वो क्या है, वर्तमान में हमारे हरियाणा राज्य के वो मुख्यमंत्री हैं। आगे चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन होगा which country's army has participated in Republic Day parade. हमसे प्रश्न ये पूछ रहा है कि किस देश की सेना ने भारत की गणतंत्र दिवस परेड में भाग लिया था, यानी किसकी बात की जा रही है, तो ये 2021 की बात की जा रही है। ये भी आपको माइंड में आना चाहिए, अदरवाइज आप बोलेंगे सर आप किसकी बात कर रहे हैं, तो ये आपको प्रॉब्लमेटिक होगी। तो ये जो है 2021 की बात की जा रही है, तो वो कौन सा देश था, मैंने ऑलरेडी आपको बताया जब भी मैं फैक्ट बांग्लादेश के साथ डिस्कस कर रहा था, तो इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा, बांग्लादेश की आर्मी जो है वहाँ पे पार्टिसिपेट की हुई है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपका आगे भी फैक्ट्स क्लियर हो रहे हैं और इसी के साथ साथ रिवीजन भी चल रहा है, यानी ये सीरीज जो है वो आपके लिए पूरी फुल पैकेज है। इसमें हम भी बहुत कुछ सीख रहे हैं और आप भी सीख रहे हैं, तो हम साथ मिलकर कुछ बेहतर करेंगे, रिवीजन भी करेंगे, नए सारे फैक्ट्स को भी डिस्कस करेंगे। और ये जान लीजिए बांग्लादेश की राजधानी कहाँ पे, आपको पता होगा बांग्लादेश की राजधानी ढाका में है। यहाँ की करेंसी क्या है आपको पता होगा, टका है। श्रीलंका की बात करें, श्रीलंका के बारे में भी मैंने आपसे पूछा था, आप सबने कमेंट बॉक्स में बहुत अच्छा लिखा था। तो देखिए श्रीलंका के जो एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियल कह ले कि कैपिटल है या राजधानी वो कोलंबो है, और जो लेजिस्लेटिव राजधानी है, लेजिस्लेटिव कैपिटल है वो श्री जयवर्धनेपुरे कोट्टे है। क्या है, श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे है, ठीक है। अब नेपाल के बारे में बात करें, नेपाल की राजधानी काठमांडू में है और उसकी करेंसी क्या है आपकी, तो करेंसी है क्या है आपका, वह है नेपालीज रुपया। अब हम बात करें अफगानिस्तान की, अफगानिस्तान की राजधानी कहाँ है, आप सबको पता होगा अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में है और यहाँ की करेंसी क्या है, अफगान अफगानी। मैंने प्रीवियस वीडियोस में भी आपको बताया हुआ है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट भी आपको क्लियर हो गए। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन होगा which state government has launched Pankh Abhiyan. हाल ही में किस राज्य सरकार ने पंख अभियान की शुरुआत की है या पंख अभियान का यूँ कहें कि शुभारंभ किया है। यहाँ पे पंख होना चाहिए, थोड़ी बहुत टाइपिंग मिस्टेक्स हो जाती हैं but please ignore that, it doesn't matters. हम चीज़ों को अच्छे तरीके से डिस्कस कर रहे हैं, ये मैटर करता है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आपका, मध्य प्रदेश, ठीक है। मध्य प्रदेश के सीएम वर्तमान में कौन है, मध्य प्रदेश के सीएम हैं वर्तमान में एसएससी शिवराज सिंह चौहान जी हैं आपके वर्तमान में सीएम हैं। वहाँ के वर्तमान में गवर्नर कौन है, मंगू भाई पटेल जी, ठीक है, मंगू भाई पटेल जी, आपको ये भी पता होना चाहिए, मंगू भाई पटेल जी वहाँ के गवर्नर हैं। इसी के साथ साथ आप ये भी, भी फैक्ट जान के रखिए कि मध्य प्रदेश का जो यूँ कहें कि कैपिटल वो कहाँ है, भोपाल में है। बट ये आपको जानना चाहिए कि वहाँ का जो हाई कोर्ट है वो कहाँ है, जबलपुर में है, ठीक है। जबलपुर में हाई कोर्ट है और जो वहाँ का बी से क्या हो जाएगा, भोपाल में वहाँ की कैपिटल है। लेकिन जब बात की जाएगी, देखिए आप ऐसे याद करके रखिए, बी से आपका भोपाल यानी यह आपका स्टेट कैपिटल है, और जे से क्या आ जाएगा जुडिशरी। जुडिशरी से मतलब यहाँ की जे से क्या होगा आपका कि हाई कोर्ट जो है वो आपका कहाँ पे है, वहाँ का राज्य हाई कोर्ट कहाँ पे है, वो जबलपुर में, ठीक है। जबलपुर आप ऐसे याद करके रख सकते हैं, जे से जुडिशरी होती है और भाई हाई कोर्ट जो है वो क्या है, जुडिशरी है, यानी कि हायर जुडिशरी का पार्ट है वो, तो आप ऐसे करके इसको रिलेट कर सकते हैं, यानी कि जबलपुर में इसका हाई कोर्ट है, ठीक है, और भोपाल में इसकी कैपिटल है। ये आपको चीज़ें पता होनी चाहिए। अब हम इसी में कुछ और फैक्ट्स भी डिस्कस करते हैं। अब देखिए हमने ये डिस्कस कर लिया मध्य प्रदेश के बारे में, उत्तर प्रदेश के बारे में सीएम योगी आदित्यनाथ जी हैं और वर्तमान में गवर्नर कौन है, आनंदीबेन पटेल हैं। हमारे पास और भी फैक्ट है, जैसे कि उत्तराखंड के बारे में डिस्कस करें तो वर्तमान में इसके मुख्यमंत्री कौन है, पुष्कर सिंह धामी, और यहाँ की गवर्नर कौन है, बेबी रानी मौर्य। मैंने ट्रिक भी आप सबको बताया था कैसे याद करना है, बेबी रानी मौर्य, ठीक है। बेबी रानी मौर्य यहाँ के जो है वो क्या है, यहाँ के वर्तमान में वो गवर्नर हैं, ठीक है। अब ये जान के रखिए कि यहाँ का कैपिटल कहाँ है, बेबी रानी मौर्य, तो आपने क्लियर कट जान लिया हुआ है। अब कैपिटल भी आपको जानना जरूरी है, समर कैपिटल कहाँ है, विंटर कैपिटल कहाँ है। तो जो समर कैपिटल है इसकी वो गैरसैन में है। समर कैपिटल जो है वो इसकी कहाँ पे है, गैरसैन में है, ठीक है। गैरसैन में इसकी समर कैपिटल है। और जो विंटर कैपिटल है इसकी विंटर कैपिटल वो कहाँ पर है, तो विंटर कैपिटल जो है वो आपका देहरादून में, ठीक है। विंटर कैपिटल कहाँ पे है, वो देहरादून में इसकी विंटर कैपिटल है। ये भी आपको जानना जरूरी है। हम अपने और भी फैक्ट्स इससे रिलेटेड देख लेते हैं। जैसे मैं यहाँ पे फैक्ट है आपका उड़ीसा अभी बचा हुआ है डिस्कस करने को, ठीक है। तो उड़ीसा से रिलेटेड आप ये भी जानेंगे कि उड़ीसा के यूँ कहें अगर कि हम उड़ीसा की सबसे पहले राजधानी देख लेते हैं, तो राजधानी कहाँ पे, भुवनेश्वर में है। इसकी जो कैपिटल है वो कहाँ पे है आपकी, भुवनेश्वर में है। ये भी आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। इसकी राजधानी कहाँ पे आपकी, भुवनेश्वर में है। लेकिन इसका ये जो हाई कोर्ट है वो कहाँ पे, कटक में, ठीक है। इसका हाई कोर्ट कहाँ पे है आपका, कटक में इसका जो है वो हाई कोर्ट है। और ये आप जानिए कि वर्तमान में वहाँ के मुख्यमंत्री कौन है, नवीन पटनायक, जो कि मैंने ऑलरेडी बता के रखा हुआ है आप सबको। और इसी के साथ साथ जो वहाँ के गवर्नर हैं वो कौन है, जी से गवर्नर एंड जी से ही गणेशी लाल जी, ठीक है। गणेशी लाल जी जो वहाँ के गवर्नर हैं, ये आपको पता होना चाहिए। हम अपने अगले फैक्ट की तरफ चलते हैं। हमारा अगला फैक्ट है और या अगला क्वेश्चन कह लीजिए, recently PM Modi inaugurated the Chauri Chaura, यूँ कहें कि सेंटेनरी सेलिब्रेशन का उन्होंने उद्घाटन किया था। अब हमसे प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि जो चौरी चौरा है वो कहाँ पर स्थित है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हाल ही में उत्तर प्रदेश में चौरी चौरा शताब्दी समारोह का उद्घाटन किया। चौरी चौरा कहाँ स्थित है? चौरी चौरा जो है वो गोरखपुर में स्थित है। और आप इसको यहाँ पे चौरी चौरा को काट करके ये सॉरी आप इसको कट करके लिख लेंगे सेंटेनरी सेलिब्रेशंस, ठीक है, सेंटेनरी सेलिब्रेशंस आपको ये पीडीएफ में क्लियर कट वहाँ पे चीज़ें मिल जाएंगी, बट यहाँ पे हिंदी में एग्जैक्ट सब कुछ लिखा हुआ है और चीज़ें हमें समझ में भी आ रही हैं। तो चौरी चौरा कहाँ पर पड़ता है? गोरखपुर में पड़ता है। अब इससे रिलेटेड फैक्ट ये जान लीजिए कि सेंटेनरी यानी शताब्दी वर्ष मनाया जा रहा है, तो ये कब हुआ था? तो ये हुआ था, ये फैक्ट जो इंसिडेंट है वो आपका हुआ था 1922 में, ठीक है। 1922 में एक, एक घटना होती है, चौरी चौरा घटना के नाम से जानते हैं। ये 5 फरवरी को होती है घटना, और इसमें होता क्या है कि लोग जो है वो उस समय असहयोग आंदोलन चल रहा था और पुलिस से कुछ यूँ कहें कि झड़प होती है और उस, उस हिंसा में कुछ लोग पुलिस वाले भी मारे जाते हैं और कुछ लोग भी मारे जाते हैं। तो कहीं ना कहीं उसी घटना के बाद, ये एकदम फैक्ट है कि इसी घटना के बाद जो है महात्मा गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को जो है वो वापस ले लिया था, यानी उसको कॉल्ड ऑफ कर दिया था। तो ये भी फैक्ट आपको पता होना चाहिए। और इसी वजह से जो है ये इस वर्ष जो सरकार जो है इसका क्या मना रही है, वो इसका शताब्दी वर्ष मना रही है। तो ये भी आपको फैक्ट आपको क्लियर होना चाहिए। और चौरी चौरा में ही एक चौरी चौरा मेमोरियल भी बना हुआ है। तो ये सारे फैक्ट आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। हम अपने अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं और आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, on which day we celebrate national tourism day. हमसे प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि हम हर साल या प्रत्येक वर्ष किस दिन राष्ट्रीय पर्यटन पर्यटन दिवस मनाते हैं। तो पर्यटन दिवस किस दिन मनाते हैं? वो 25 दिसंबर को पर्यटन दिवस मनाते हैं। और 25 दिसंबर को ही हम नेशनल क्या मनाते हैं? नेशनल वोटर्स डे या राष्ट्रीय मतदाता दिवस भी हम इसी दिन मनाते हैं। ये भी आपको फैक्ट बिल्कुल क्लियर होगा। नेशनल वोटर्स डे भी हम इसी दिन मनाते हैं और राष्ट्रीय यूँ कहें कि पर्यटन दिवस या नेशनल टूरिज्म डे भी हम इसी दिन मनाते हैं। और इसी के साथ साथ एक फैक्ट और है कि 24 जनवरी को हम क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय गर्ल्स यानी कि राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाते हैं, ठीक है। यानी कि नेशनल गर्ल चाइल्ड डे भी हम किस दिन मनाते हैं? तो वो आपका मनाते हैं हम किस डेट को मनाते हैं? तो वो मनाते हैं हम 24 जनवरी को। तो ये सारे फैक्ट रहे, क्लियर हुए। आई होप आपको चीज़ें बिल्कुल समझ में आ रही होंगी। और जो भी आपको अगर कोई डाउट्स होता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, आपके सारे डाउट्स को बिल्कुल क्लियर किया जाएगा, उस पूरा प्रयास किया जाएगा हमारे द्वारा और पूरी टीम के द्वारा कि आपके जो भी डाउट्स हैं उसको क्लियर किया जाए। और मुझे आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आप चीज़ों को अच्छी तरीके से समझ रहे होंगे, आपकी पढ़ाई बिल्कुल बेहतर चल रही होगी। इससे पहले मैं आपको एक और भी अपडेट देना चाहूँगा कि जो पीडीएफ अपलोड हो चुका है ऐप पे, वहाँ पे आपको ऐसे करके यूँ पीडीएफ के जो लास्ट पेज है वहाँ पे एक ऐसा आपको सीन दिखेगा। और जैसा ही जो ये आपको लिंक दिख रहा है, जैसे पार्ट थ्री का मैंने लिंक यहाँ पे सेट किया हुआ है, आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपको जो है वो आप यूट्यूब पर आपको आपको डायरेक्ट कर दिया जाएगा। और यूट्यूब पर जैसे ही आप पहुँचेंगे वहाँ पर आपको पूरी वीडियोज़ की जो ये वीडियो के एक्सप्लेनेशन और सॉल्यूशन चल रही है इस पर आप आ जाएंगे। पीडीएफ में जाएंगे, पीडीएफ को एज अ प्रैक्टिस देखिए कि आप कितने क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं। और उसी के साथ साथ अगर आपको सॉल्यूशन देखने की फिर से ज़रूरत पड़ती है तो लास्ट स्लाइड पे आइए, यानी जो पीडीएफ है उसका लास्ट पेज पे आइए और इसी पे आप क्लिक करिए तो आपको बिल्कुल जो सॉल्यूशन या डिटेल्ड वीडियो चल रही है इस पर आपको डायरेक्ट कर दिया जाएगा और वहाँ पे आप जाके यूट्यूब पे अच्छी तरीके से जो वीडियो सीरीज़ में जो भी वीडियो लेक्चर है उसमें आप अच्छी तरीके से सॉल्यूशन देख सकते हैं। तो this was all about in this video. Thanks and stay tuned with all of us. जो भी चीज़ें हैं वो आपको अच्छे से कवर कराई जाएंगी। और चैनल को सब्सक्राइब भी कर, करिए और इसी के साथ साथ हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करिए और इंस्टाग्राम पे आईडी है at the rate BHU Pathshala, आप सर्च करेंगे आपको चीज़ें बिल्कुल क्लियर कर दिख जाएंगी। और अगर कोई प्रीमियम कोर्सेज में इंटरेस्टेड है तो हमारे व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकता है। व्हाट्सअप नंबर आपको दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। So thanks for watching, I hope आप सब अच्छे होंगे और खुश रहिए, पढ़ते रहिए। Bye bye.